असलाम अलेकुम आज मैं सेव की खीर बनाने जा रही हूं यह ऐसी सेव है यह से मिलते बाजार में रेड़ी बें ऐसे रहते सेव इसको आड़ा कप पानी में से भिखते रखने के फ्रैसे हो जाते हो इसको अब मैं दूद में पका के लूंगी यह और रू अफजा एक चमंत घुर आफजा लिएं और यह पिस्ता है और बदम अंदर पकाने के लिए और शक कर लिएं एक वाटी है और आधा लिट्र दूद लिएं इसको पकने रखें उगां के अनदर में सेव आड़ करूँगी यह दूद पक चुका आपड़ा और ठोड़ा करके लिएं इसको पका सेव बारे इसके अंदर अच्छे से घीला के लेंगे उसको बहुत अच्छे टेस्टी लगते हो सेव ज़रा पकने देंगे उसमें शक्कराइट करेंगे गाड़ा हो चुका है इसके इसता हो पक रहस में मैं शक्कराइट करती हूँ अपनी मिटास के हिसाब से आप दाल सकते हैं यह रूह अबजा भी दा रही हूं इसे थोड़ा कमी यह करेंगे शक्कराइट डालेंगे मैं यह विदा रही हूं बढ़ाँ परपिस्ता और थोड़ा सा रख्यों उपर सजाने के लिए पोड़ पेस्टी लगता है ऐसे बनाके देखो यह पैसी गाड़ी हो चुके पकके इसको अच्छा पका के लिए निगसे उकोस के अंदर वो टेस्टी लगती है और यह थंड़ा होने के बाद में मैं इसमें रूह अबजा मिक्स करूंगी फिर आपको बताती थोड़ा थंड़ा होने के बाद में तो आप इसमें रूह अब्जा मिक्स करती हों और इसको थंड़ा करके फिर खाया जाता है बहुत टेस्टी होती है जरूर ट्राइ करना मेरी रेसिप अच्छी लगती है तो लाइक करो, शेर करो सब्सक्राइब करो इसको मैं सर्फ करती हूँ आपको बताती हूँ लाफेज